जिनके उपर कंप्लेन गया है, जिनके उपर शिकायत हुई है, विधान सवा में सवाल पूछा गया है, ट्रांसर हो गया एक मेले पहले और बिना नोटिफिकेशन के उनका डेपर्टेशन वापस उसी चुनावी छेतर में कर दिया गया नमस्कार देंगेट आप देख रहे हैं, बिहार में दो सीटों पर उप्चुनाव हो रहे हैं और चुनाव प्रचार अब ठम गया है, आपको बतादे कि नेता प्रतिफक तेजस्वी यादो आज प्रेस कंफरेंस करते हैं और सरकार पर कई तरह के आरोप लगाते हैं, उन्हो प्रशाशन देखिए, इलेक्शन कमिशन का बात ना सुनते हुए कोई कारवाई नहीं की गई, बलकि वहां के जो भी एसेसपी हैं, या वरिय धिप्षक हैं, या जिला निर्वाचिन पर अधिकारी हैं, हमारे पास लिस्ट है कि कौन को अधिकारी को कहां कहां ड्यूटी रगाया गया, तो हम लोग देखते हैं भाई, कि ये जिनके खिलाफ हमारा कंप्लेन था, भाजी के खिलाफ, उनको जो ह है, पचीस बूठ की जिमेवारी मिल जाती है, पचीस बूठ, आफ्टर कंप्लेइनिंग हो जो, ये साफ तोर पे हमारे पास, जिला निर्वाचिन पतधिकारी का हस्ताक्षर भी है, यानि, इलेक्शन कमिशन को भी धर्चिनार करके बिना रिपोर्ट के, बिना करवाई के, बिना सुनवाई के नियमनु साथ, उनको होना ही नहीं चाहिए, और आश्र की बात यह है कि डेपोटिशन, उनका एक महिने, एक महिने पहले ट्रांसफर होता तो डेपोटिशन गर भंगा वापस लाएगा तो उसका नोटिफिकेशन होना चाहिए, हम लोगों ने वेब साइट से लेकर हर जगा ढूंडा, लेकिन कोई नोटिफिकेशन डेपोटेशन का वापस आने का, हम लोगों को नहीं मिला, यानि छुपाया गया, अब आप देखिए, दिलिप कु और तिलकेश्वर में जो है, प्रभार दिया गया भूतों का, तो आप समझ सकते हैं, काई अधिकारी अच्छे होते हैं, लेकिन जिनके उपर कंप्लेंग गया है, जिनके उपर शिकायत हुई है, विधान सवा में सवाल पूछा गया है, ट्रांसर हो गया एक महीने पहले, और बिना नोटिफिकेशन के उनका डेपर्टेशन वापस उसी चुनावी छेतर में कर दिया गया, हमनों इलक्षिन कमिशन में कंप्लेंट के, इलक्षिन कमिशन ने जिना में भी बेज़ दिया करवाई के लिए, और उनको पता चलता है कि भाई, पचीश बूद की लोगों का उसके बाद सवाय में ट्रांसर होता है, एक मेने पहले और फिर चुनाव में डेपर्टेशन पर बुला लिया जाता है, बिना कहीं नोटिफिकेशन सार्वजनिक ने किया जाता है, एलक्षिन कमिशन के कहने के बाद भी उनको पचीस-पचीस बूद की जिमेवा तो देखा आपने किस तरीके से त्यस्वियादों ने सरकार पर आरोप लगाया है, और कहा है कि सरकार इसमें चोरी करना चाहती है, वोटों की चोरी करना चाहती है, ऐसे अधिकारियों को वहां रख कर जो उनके मन पसंदीदा अधिकारी है, जो उनके लिए काम करते हैं इस परिणाम क्या कुछ निकल कर सामने आता है जो कुछ भी अपडेट होगा हम आपको देंगे आप बन रहे हमारे साथ अब तक के लिए नमस्कार